नमस्कार, आज मैं आपको सपने में बंदर के अलग अलग रूपों में दिखने के अर्थ के बारे में और क्या करना चाहिए और साथ ही अगर बार बार बंदर दिखे तो क्या करें, इसके बारे में बताने जा रही हूँ। हिंदू धर्म में स्वप्न को बेहद महत्व दिया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हमारे सपने सिर्फ सपने तक ही सीमित नहीं होते, बल्कि हमारे सपनों का संबंध हमारे जीवन से होता है। सपने में बंदर देखना एक बहुत अच्छा सपना माना जाता है। अगर व्यक्ति सपने में बंदर देखता है, हनुमान जी की कृपा मानी जाती है। आने वाले समय में धन लाभ हो सकता है, पारिवारिक सुख की प्राप्ति हो सकती है या दाम्पत्य जीवन का सुख प्राप्त हो सकता है। कोई अच्छी खबर भी मिलने वाली हो सकती है। जीवन में कुछ बदलाव भी आ सकते हैं। ये आपको कुछ सूचना भी दे सकते हैं। हमारा शरीर कुछ ऐसा बना है कि जिसमें आने वाले कल की खबर हमें पहले ही मिल सकती है। सपने में बंदर देखना शुभ और अशुभ दोनों होता है, लेकिन कई सपने अशुभ संकेत देते हैं तो वो भी आपको आने वाले भविष्य के लिए सावधान करते हैं। अब सपने में बंदर देखना शुभ है या अशुभ है, ये आपके सपने के दृश्य पर निर्भर करता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि सपने में बंदर को अलग-अलग रूपों में देखते हैं तो इसका क्या मतलब है। सपने में बंदर को मारना, यदि आप सपने में देखते हैं कि आप किसी बंदर को पीट रहे हैं और आप उस बंदर को ना तो भगा पाते हैं और ना ही मार पाते हैं, तो यह सपना इस बात का संकेत देता है कि आप अपनी मुसीबतों से लड़ रहे हैं, आपके जीवन में संघर्ष चल रहा है। यदि सपने में आप किसी बंदर को पीटते हैं और उसके बाद उस बंदर को भगा देते हैं तो इस प्रकार का सपना यह संकेत देता है कि आप अपने जीवन के अंदर आने वाली परेशानियों का बहुत ही आसानी से मुकाबला करने में सक्षम हो जाएंगे। यदि आप सपने में देखते हैं कि आप किसी बंदर के साथ लड़ रहे हैं और आपने उस बंदर को परास्त कर दिया और वह मर गया, तो यह सपना आपके लिए काफ़ी अच्छा संकेत हो सकता है। मतलब आपके जीवन की सारी परेशानियां खत्म होने वाली हैं। किसी बंदर को मरते हुए देखना आपकी जीत का संकेत देता है और दुश्मन की हार का प्रतीक है। पर यदि बंदर से लड़ते समय आप हार जाते हैं और डर जाते हैं या बंदर आपके ऊपर हावी हो जाता है, यह सपना इस बात का संकेत देता है कि भविष्य के अंदर आप किसी परेशानी, मुसीबत या बीमारी से पीड़ित होने वाले हैं, जिससे आपको सावधान रहना पड़ेगा, तो शायद आप इस मुसीबत से बच सकते हैं। सपने में बंदर का काटना, आप सपने में देखते हैं कि बंदर ने आपको या अन्य किसी को काटा है, तो बंदर के द्वारा काटे जाने वाले व्यक्ति को किसी प्रकार से रोग लगने की संभावना बताई जाती है, इसलिए अपना ख्याल रखिए। बीमार होने पर डॉक्टर की सलाह अवश्य लीजिए। सपने में बंदर का कुछ खाते हुए इसका अर्थ है कि कोई नुकसान हो सकता है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है या पैसों की कमी या आपका पैसा डूबने वाला हो सकता है। पैसों की समस्या ना हो इसलिए आपको पैसों से जुड़े कार्य को कुछ समय के लिए टाल देना चाहिए। बंदर को अपने कंधे पर बैठे देखना, बंदर आपके कंधे पर बैठा है और आपके साथ मित्रतापूर्वक व्यवहार कर रहा है तो बिल्कुल ना डरें। ये शुभ संकेत है कि आने वाले दिनों में आप किसी प्रकार की यात्रा करने वाले हैं और आपकी यात्रा सफल होगी। बंदर को गुस्से में देखना, इसका अर्थ है कि आपके घर का कोई सदस्य, नज़दीकी रिश्तेदार, पड़ोसी, दोस्त या ऑफिस का कर्मचारी आप पर भड़के हुए हैं। किसी कारण से आपका इन लोगों के साथ झगड़ा हो सकता है। आपका नाम घर, परिवार, समाज में गिर सकता है। जितना हो सके कम बात करना चाहिए ताकि आप झगड़ों से बच सकें। बंदर को खुश देखना, इसका अर्थ है कि आपको आपका पुराना मित्र वापस मिल सकता है या आपका प्रेमी आपको मिल सकता है। रिश्तों में गहराई बढ़ने वाली है, मतलब कुछ अच्छा होने वाला है। बंदरों का झुंड देखना, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि कोई जातक अपने सपने में बहुत सारे बंदर देखे तो ये इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आपका परिवार आपका हर प्रकार से साथ देगा, अच्छी और बुरी परिस्थितियों में आपके साथ खड़ा रहेगा। ऐसा सपना मनुष्य के जीवन में सकारात्मक प्रभाव लाता है। अधिक धन लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। किसी बंदर को रस्सी से बंधे या पिंजरे में कैद देखना, ऐसा सपना आपके अंदर सकारात्मक बदलाव करने की सलाह देता है। कहीं आप लोगों को बेवजह परेशान तो नहीं कर रहे? अगर ऐसा है तो उन्हें परेशान करना बंद कर देना चाहिए, क्योंकि ये हरकतें आपको किसी मुसीबत में डाल सकती हैं। नकलची बंदर दिखना, सपने में किसी बंदर के द्वारा आपकी नकल करते हुए देखना आपके बचकाने व्यवहार को दर्शाता है। आप दिखने में परिपक्व हो गए हो, लेकिन आप दिमाग से अभी भी बच्चे जैसे हो, तो आपको अपने आप को बदलने की ज़रूरत है। सपने में घर में बंदर देखना, इस प्रकार के सपने आते हैं तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। अपने दुश्मन और दोस्त की पहचान करें, अपने दुश्मनों से कैसे बचें इसके बारे में सोचें। खेलते हुए बंदर का सपना, ये सपना आपके सपने पूरे करने का संकेत देता है। अगर घर खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो ये सपना जल्दी पूरा होगा। अगर पहले से आपके पास अच्छा घर है तो ये सपना आपके घर में नई खुशियां लाने का संकेत देता है। जैसे शादी नहीं हुई तो हो जाएगी, अगर हो चुकी है तो बच्चा होने का शुभ संकेत देता है। नौकरी करते हो तो उसमें बढ़ोतरी मिल सकती है।
पालतू जानवर के रूप में बंदर देखना, ये आपको भय और चिंताओं के बारे में बताता है। आपको चिंताओं को दूर रखने की कोशिश करनी चाहिए और छोटी-छोटी बातों को लेकर अपने दिमाग में तनाव को ना आने दें। अपनी गोद में उठाते हुए या अपनी बाहों में बंदर को पकड़े हुए देखना, यह इस प्रकार का संकेत देता है कि आप जिस किसी से भी प्यार करते हैं उस प्यार से आपको बहुत ही लाभ होने वाला है। आपका प्यार आपके लिए हितकारी होगा। सपने में किसी बंदर का पीछा करना, ये इस बात का संकेत है कि आप जो भी काम करने वाले हैं उसके बारे में सोच समझकर आगे कदम उठाएं, या ये भी हो सकता है कि कोई ऐसा आदमी आपके जीवन में है जो आपके जीवन में हेर फेर कर सकता है। आपको संभलने की ज़रूरत है। कपड़े पहने हुए या कपड़े पहनते हुए बंदर देखना, ये इस बात का संकेत है कि आपका कोई दोस्त बुरी तरह से उलझा हुआ है, उसे आपकी मदद की ज़रूरत है। किसी बंदर का अपने आप को ही पीटते हुए दिखाई देना, ये इस बात का संकेत देता है कि कोई आपका दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने आएगा, लेकिन आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, वो अपने आप को ही हानि पहुंचाएगा। आपको भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। सपने में गर्भवती बंदरिया देखना, अगर आप किसी निराशा से गुजर रहे हैं तो ये सपना आपके जीवन को खुशनुमा बनाने के लिए बड़ा ही मददगार साबित होता है। जो जीवन के शौक आप पहले पूरे ना कर सके, अब आप उनको पूरे कर सकते हैं। सफ़ेद बंदर सपने में देखना, ये शुभ माना जाता है। आपको आने वाले दिनों में खूब तरक्की मिलेगी, कमाई में बढ़ोतरी होगी। साथ-साथ ये सपना आपके दिमागी विकास को भी बढ़ावा देता है। सपने में कोई बंदर आपकी सहायता कर रहा है, ये इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आपके कार्य में आपके दोस्त के साथ-साथ आपके दुश्मन भी आपका साथ देने वाले हैं। सपने में बंदर का दांत दिखाना, इसका मतलब शुभ होता है। ये इस बात का संकेत देता है कि आपको कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, पर उससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, आपका अच्छा ही होगा। सपने में बंदर का उछल कूद करते हुए नजर आना, यह महज एक मस्तिष्क के द्वारा बनाया गया आपकी ही छवि को दर्शाता है। जब भी मनुष्य भविष्य को लेकर काफी चिंतित होता है या इस प्रकार की ऊटपटांग बातें बन रही होती हैं, तो ऐसे में हो सकता है कि सपने में बंदर दिखाई दे और आपको बताना चाहता है कि आपका दिमाग एक बंदर की भांति उछल कूद मचा रहा है। जिस प्रकार बंदर एक मिनट शांत नहीं रह सकता, उसी प्रकार आपका दिमाग भी बेचैन है। ऐसे में आप शांति से काम लें, अपने दिमाग को शांत रखें तथा किसी प्रकार का निर्णय लेने से पहले कई बार सोचें, इसमें क्या सही है और क्या गलत है, आपको अपने दिमाग पर काबू रखने की आवश्यकता है। खुद को बंदरों के बीच में घिरे हुए देखना ये इस बात की ओर संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको बुराई के साथ साथ अपमान भी झेलना पड़ सकता है। आपका अपमान करने वाले लोग आपके आसपास वाले आपके मित्र, रिश्तेदार या घर वाले हो सकते हैं। आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। अंत में दरअसल बंदर का सपने में आना हमारे दृष्टिकोण को बदलने का संकेत देता है। हमने जाना है कि सपने में बंदर देखना ज़्यादातर शुभ संकेत ही माना जाता है, बस कई परिस्थितियों में थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में बंदर को हनुमान जी का रूप माना जाता है, तो सपने में बंदर दिखने पर आपको मंगलवार के व्रत रखने चाहिए। वह हनुमान जी के मंदिर जाकर उनके दर्शन करने चाहिए। इससे आपको निश्चित ही शुभ फल प्राप्त होगा। अगर आपको सपने में बार बार बंदर दिखाई दे रहा है तो इसका संकेत ये भी हो सकता है कि आपने किसी बात के लिए हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाना सोचा हो या फिर कोई मन्नत मांगी हो और आप भूल गए हैं। इस बात को याद करवाने के लिए आपके सपने में बार बार बंदर आएंगे तो आपको याद करके वो मन्नत पूरी कर देनी चाहिए। अगर ऐसी कोई मन्नत नहीं भी आपको याद आ रही तो भी आपको मंगलवार के व्रत शुरू कर देने चाहिए। संभव हो तो बंदर को केले, चने या कुछ खाने का पदार्थ देना चाहिए। इससे आपको ज़्यादा लाभ होगा और इससे आपके ऊपर हनुमान जी की कृपा बनी रहेगी। हमें सपने क्यों आते हैं, अच्छा या बुरा सपना आने पर क्या करना चाहिए, इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।